हलो फ्रेंज वेल्कम है उच्छा स्टीट फूड में मैं पुन्नम सिंग आज आपके लिए के रेसिपी ऐसी लिके आई हूँ जिसमें आपको देखकर आपका नाम बच्पन जरूर याद आने वाला है वह है कॉटन केंडी आपने बहुत कही होगी और स्टीट फूड है यह ब मर्शल मशीन है और इसके अंदर एक हीटर लगा हुआ है इसको इनाइट किया चाहता है और एक यह ब्लाक कलर का आप यह देख रहे हैं दो सरकल है यह देखिए और यह तवा और इसको इन्होंने नीचे से इसमें लगा दिया फायर और उपर जो क्याप लगी हुई है उसम इसमें इन्होंने डाल दिये चीनी और बस उस चीनी को यह गरम करेंगे मेल्ट होने तक चलो देख लेते हैं इस वीडियो में स्टेप एस्टाइब कि अगर आप मेरे चानल पर नए हैं तो लाइक एंड शेर करना ना भूले सब्सक्राइब करें चानल को और कमेंट करके बताएं आपको यह वाली वीडियो कैसी लगी और आने वाले टाइम में आपको कौन सी वीडियो चाहिए किस तरीकी की चाहिए तो देट कि मैं आपको आपके अकॉर्डिंग वीडियो को अफ्लोड कर सकूँ कि यहाद थीरे-दीरे के खुष्बू भी आने लगी है जैसे यह तब गरम हो चाहेगा और चीनी की खुष्बू भी आने शुरू हो चाहिए जैसे में भीनिंग करेंगे इसकी और यह मान्वली है सारा सेट अप इन्नोने क्षोटी सी साइकल पर किया हूा है बहुत सस्ता स्टिक लगाते हैं लगडी की और उसको अच्छे बीच में से एक स्लेट कर देंगे और उसमें फसा के आपको कॉटन केंडी बना के देते हैं यह देखिए मुझे तो बहुत पसंद है तो सोचा एक बार आपके साथ पीए शेयर करूं कि यह लोग किस तरीके से बनाते हैं कॉटन को एक दम स्वीट कांडी बनाएंगी यह देखिए अब यह बस पेन करने के लिए रेडी है यह देखिए हैंडल लगा हुआ है वील के उपर अब यह इसको घुमाने वाले हैं मानवली घुमाएंगे यह देखिए वाव बस नानमली चलना शुड़ू और देखिए जो चीनी का है उसका थ्रेड बनना शुरू होचाएगा और यह जो रेंग लगी हुए है जिसमें इस पेनिंग हो रहा है और वहां पर सारका सार्व हमारा यह जो कॉटन कैंडी यह घट्टा होना शुरू होचाएगा देखिए आप देख सकते हैं जैसे वीडियो में दिखा रहा है पिंक लर आपको नज़र आ रहा होगा दाप मेंस को जो थ्रेड है वो बनना शुरू हो चुके हैं वाव यामी यह दिखिए आप इनोंने उतार लिया इसको और इसको लपेट देंगे जो बैने आपको एक इसके साथ म पर एंजोई कीचे और बच्चों को खिलाएं सबको खिलाएं खुद भी खाएं वाव बनके तैयार इस तरीकी की अच्छी रस्पीस के साथ फिर मिलेंगे और कमेंट करके आप मुझे सेजेशन दे सकते हैं तब तक के लिए बाई अपने बना रिखा पूली थीन में है